पूरो मंत्री वो कॉंग्रेस के राजटी सचेव सुधीर शर्मा ने कहा कि नगर निगम चुनाबों में बाचपा को दर्मशाला की अंदेखी का हिसाब देना होगा बाचपा की गंगा क्यों उल्टी बहने लगी बाचपा के एक कैबिनिट मंत्री भी यहीं से थे तब ये सोगात और गोखशनाओं का पिटारा कहां गुम हो गया था बाचपा सरकार का तो हाल थोथा चना बाजे गना जैसा है नगर निगम चुनाबों से पहले धर्मशाला पर इस तरह प्यार वरसाने का कारण जनता समझती है धर्मशाला विदानसबा और नगर निगम में जो भी विकास कार्या हुए हैं या चल रहे हैं वो कांग्रेस सरक की देन है धर्मशाला विदानसबा के लिए बाचपा सरकार का रवेया सुरू से ही उदासीन रहा है सरकार बढ़ने के तीन बर्श पूरे हो जाने पर भी हिमार्चप सरकार ने कभी भी धर्मशाला के विकास की तरफ ध्यान नहीं दिया उल्टे जो विकास का रहे थे बो भी अब अधर में जूल रहे हैं जो विकास की लहर कॉंग्रिस ने 2012 से 2017 के बीच में क्षेतर के लिए लाई उसका ही परिणाम है आज सब के सामने पकी सड़के स्मार्ट सिटी नगर निगम ओपन जिम फुटपार्ट पारक सुचारू विजली विवस्ता सेटिट एक कॉंग्रिस सेट की ही देन है जो दर्मशॉला बिकास के नए आयाम स्थापित कर पा रहा था बाशवा सेट के बिकास कारे को ठंडे वस्ते की करम भूमी बना जूठे विकास की उपलब्दियों का चोला पहनाना अरम कर दिया चुनाबों के आते ही गोशनाओं का पिटारा खोलना जैराम सरकार के लिए नई बात नहीं है ये तो बाश्वा की प्रथा को आगे बढ़ा रहे हैं जैसे इनकी केंद्र सरकार करती है जहा अकर अगर आम जनता से विकास के बारे में पूछा जाए तो नाम सिरफ कॉंगरिस का हैगा धर्मशाला की जनता शिक्षित है उनको पता है कि नगर निगम किसकी देन है इसलिए इन निकाए चुनाबों में जनता जैराम सरकार को आईना जरूर दिखाएगी और अभी अमरी नल बारे अपनी इस्तिदिस परस्ट करने चाहिए इस सारी योजनाएं उस समय की हैं परदेश सरकार की तरफ से पैसा ना आने के कारण पिछले तीन वर्षों से अधर में लटकी वी सारी योजनाएं हैं और कोई भी नया काम जो है धर्मशाला नगर निगम के अंदर नहीं हुआ है ओ पेक्षा का शिकार जो है ये नगर नि लेकिन धर्मशाला की जनता पड़ी लिखी है और जल्द ही जब चुनाव होंगे उनके प्रिणाम आएंगे तो वह स्थिति जो है वो सामने आएगी आज हम यह जानना चाहते हैं कि दूसरी राजधनी के ऊपर भारते जनता पार्टी की सरकार का क्या कहना है केंद्री विश् प्रदेश स्तर की फुटबोल एकडमी जो धर्मशाला के लिए बजटिट की गई थी पैसा भी आ गया था उसका काम क्यूं अरम नहीं हो रहा है और साथ ही साथ जो धर्मशाला का बस टर्गनल है उसका काम क्यूं बंद पड़ा है ऐसी अने के उजनाए हैं तो समय आने पर हर एक चीज का हिसाब जो है वो मंगा जाएगा न केवल मैं बलकि धर्मशाला नगर निगम का हर मद्दाता इस प्रशन को भारते जनता प्राट्टी के लोगों से पूछेगा